Hello friends, welcome to Divya's Kitchen. Friends, dining table पे आप जितने मर्जी खाना लगा लीजिए, डिशेस लगा लीजिए, लेकिन जब वहाँ पर एक छोटी सी कटोरी अचार की नहीं दिखती है ना, तो वो टेबल इनकम्प्लीट लगता है। बिल्कुल सही कह रही हूँ ना। तो आज उन्हीं अचारों में से एक बड़ा ही मज़ेदार टेम्पटिंग सा अचार मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, जो है खट्टा मीठा नींबू का अचार। इस अचार में आपको सारे फ्लेवर मिलने वाले हैं। कैसे बनेगा ये अचार, चलिए देखते हैं। नींबू का अचार है, उसके लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं ये नींबू, बहुत इजीली आजकल सीज़न में है, और थोड़ी सी ये हरी मिर्च, क्योंकि बड़े अच्छे फ्लेवर हैं इस अचार में। नींबू को मैंने अच्छे से गर्म पानी से धो लिया था और इस तरह से आप कपड़े से इसे ड्राई कर लीजिए। ध्यान रखिएगा, नींबू अच्छे से ड्राई कर लेना है आपको, बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए नींबू में भी और हरी मिर्ची में भी। अब इस तरह से नींबू के हम छोटे-छोटे पीसेस करेंगे, ताकि जिसको जितना अचार खाना है वो उतना ही बाइट ले, और, और चाहिए तो और ले लेना, बिल्कुल वेस्टेज नहीं चाहिए। इसलिए मैं यहाँ पर छोटे-छोटे पीसेस कर रही हूँ। ये देखिए इस तरह से, आप चाहे तो उसको एक कट और लगा सकते हो, लेकिन नींबू मुझे इतना साइज बेटर लगा तो इसलिए मैं इतना ही कर रही हूँ। ये देखिए, मैंने देखिए इतने छोटे-छोटे कर दिए इसके साइज, ताकि वेस्टेज बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, जैसे कि मैंने आपको कहा। अब इसे हम एक ग्लास के बोल में हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं। यहाँ पर आपको जो ध्यान रखना है वो एक तो ये ग्लास जो बोल है बिल्कुल ड्राई होना चाहिए और स्टील का बिल्कुल नहीं लेना है, आप चाहे कांच का लीजिए या प्लास्टिक का। अब हरी मिर्ची को भी मैंने इस तरह से कट करके इसमें ऐड कर दिया है नींबू में, क्योंकि बड़े मज़ेदार फ्लेवर है ना। अब स्पाइसेस, नमक जो हम रेगुलर अपने खाने में यूज़ करते हैं वही नमक है। काला नमक, किसी भी अचार में जब काला नमक पड़ता है ना, बड़ा मज़ेदार फ्लेवर होता है उसका। जीरा, होल जीरा यूज़ कर रहे हैं। अजवाइन, नींबू के अचार में अजवाइन बहुत टेस्टी लगती है। थोड़ी सी हींग, लाल मिर्च पाउडर और काली मिर्च पाउडर। आप यहाँ पे मिर्ची अपने हिसाब से बढ़ा भी सकते हो, लेकिन मैंने तीखेपन के लिए यहाँ पे हरी मिर्ची यूज़ करी है। आप काली मिर्च या लाल मिर्च आप बढ़ा भी सकते हो। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो नींबू है उसके ऊपर इन मसालों की अच्छे से कोटिंग हो जाए और एकदम अच्छे से उसमें जूस चला जाए। अब इसे ढककर आप तीन दिन के लिए साइड में रख दीजिए, बीच में एक दो बार चला ज़रूर दीजिए। तीन दिन बाद देखिए कैसे हो गए हैं। अब ये नींबू देखिए, इनका कलर बदल चुका है और ये बहुत ना सॉफ्ट हो जाते हैं। आप, आप स्पून से प्रेस करके देखोगे ना तो आपको पता चलेगा कि नींबू का जो छिलका है वो काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो जाता है। देखिए आप इस तरह से दबाओगे ना, मैंने जैसे पहले ग्लास के जार में निकाला था, बाद में मैंने इसे ढक्कन वाले बोल में निकाल लिया।
अब मीठा है तो मीठे के लिए आप क्या यूज़ करेंगे? मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ गुड़। आप चाहे तो यहाँ पर गुड़ शक्कर भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे गुड़ डाला है ताकि इसमें एक जो मीठापन होता है ना गुड़ का, वो बड़ा ही बहुत अच्छा लगता है मुझे, मैं इसलिए गुड़ डाला है। और साथ में मैं थोड़ी सी चीनी भी ऐड करूँगी। गुड़ और चीनी मैं दोनों यूज़ कर रही हूँ। आप एक चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो बिल्कुल चीनी यूज़ कर लीजिए या बिल्कुल एक गुड़ ऐड कर लीजिए। लेकिन चीनी से ना एक बड़ी अच्छी ग्लेज आ जाती है इसके ऊपर, बड़ी शाइनिंग आ जाती है अचार के ऊपर, इसलिए मैंने चीनी यूज़ करी है। आप इसमें देख रहे हो चीनी के पार्टिकल्स हैं, डोंट वरी, ये धीरे धीरे मेल्ट हो जाएंगे क्योंकि इसे हम तीन से चार दिन के लिए हम सनलाइट में रखेंगे। अब ढक दीजिए, अच्छे से कवर कर लीजिए, इसमें हवा बिल्कुल नहीं जानी चाहिए। इसे ढककर अब आप तीन से चार दिन के लिए धूप में रख दीजिए। बीच में आप एक दो बार इसे ज़रूर चला दीजिएगा। चार दिन बाद देखिए हमारे अचार का क्या बना है। वाह जी वाह, क्या रंगत है। जैसे चीनी अच्छे से पिघल चुकी है, गुड़ भी अच्छे से पिघल गया है और देख रहे हैं ना इसमें वो लिक्विड सा जिसे हम कह देते हैं चाशनी सी बन गई है। हमने इसे कोई गैस पे नहीं पकाया है, ये धूप में ही इतना अच्छा ये पक गया है। और देखिए ज़रूर कुछ टाइम की एफर्ट्स हैं आपके, तो हमें वेट करनी पड़ी है तीन से चार दिन के लिए, लेकिन जब रिज़ल्ट ऐसा हो तो तीन से चार दिन क्या है, टेस्टी जब चीज़ बन रही है। अब इसे आप एक स्टरलाइज्ड जार में आप अच्छे से निकाल लीजिए। जार आपका बिल्कुल ड्राई होना चाहिए। अगर हल्का सा भी पानी होगा आपके अचार में, नींबू में या जार में, तो ये ज़्यादा देर तक चलेगा नहीं, फिर इसे आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। देखिए मैंने ऊपर थोड़ी सी वो चाशनी सी डाली है, मुझे ये चाशनी बहुत टेस्टी लगती है। कई बार अचार ख़त्म हो जाता है तो ये चाशनी मैं बहुत इंजॉय करती हूँ, मुझे बहुत पसंद है। देखिए कितनी जल्दी तैयार हो जाता है ना, इंग्रेडिएंट्स बहुत लिमिटेड हैं, घर में इजीली मिलते हैं, तो क्यों ना ज़रूर ट्राई करा जाए इस सीज़न में खट्टा मीठा नींबू का अचार। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा आपको ये कैसा लगा। Thank you, thanks for watching Divya's Kitchen.